हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BullBear Stock पर।
RCF Rashtriya Chemicals and Fertilizer Limited. इस कंपनी को लेकर फाइनेंशियल से आपको शिकायत कम हो सकती है, लेकिन मेरी कंप्लेंट कुछ और ही है। इसके डेटर डेज 171.29 डेज हो गए हैं। साथ ही कंटिजेंट लाइबिलिटीज 1697 करोड़ की बनाकर बैठी है, जो अराइज हो भी सकती है और नहीं भी। वैसे ये कंपनी का business manufacturing and marketing of fertilizers and industrial chemicals का है। कंपनी पर debt double two zero nine crore, free cash flow minus nine double five crore. आप समझ सकते हैं कंपनी के पास पैसों की शॉर्टेज हो सकती है। Annual profit two zero seven crore. Debt free तो हम इसको कहीं से भी कंसिडर नहीं कर सकते। रिसेंट आए क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स में प्रॉफिट 99 करोड़ का था, सितंबर एंड में 104 करोड़ और जून एंड क्वार्टर में 19 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला। 2017 में प्रॉफिट 179 करोड़ का था, 18 में 79 करोड़ रहा, 19 में बढ़कर 133 करोड़ हो गया और 20 में 207 करोड़। आप क्वार्टर टू क्वार्टर की बात करें या फिर ईयर टू ईयर की, प्रॉफिट कंसिस्टेंट रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखें तो प्रोमोटर्स में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की 75% होल्डिंग्स देखने को मिली, लेकिन सबसे पॉजिटिव पॉइंट शेयर एक भी गिरवी नहीं है। पब्लिक की 20.94% होल्डिंग्स, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स में एलआईसी ऑफ इंडिया की 2.17% holdings, return on capital employed 7.51%, return on equity 8.82% और अर्निंग पर share 6.60। Share का करंट प्राइस 75.8, बुक वैल्यू 59.8, जबकि स्टॉक फिलहाल 1.26 टाइम्स ट्रेड कर रहा है अपनी बुक वैल्यू से। आपको भी पता है शेयर कुछ टाइम से गिरता हुआ नजर आया है और कुछ अच्छा परफॉर्म भी नहीं कर रहा। देखो मैं फिर बोलता हूँ, मेरे को इस कंपनी के फाइनेंशियल से कोई शिकायत नहीं है, शिकायत है तो डेटर डेज से। किसी भी बिजनेस को चलाने के लिए पैसों की जरूरत पड़ती है, ना कि उधारी की। उधार लिया हुआ पैसा तो लौटाना पड़ता है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.